StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों 16 जून 2024 वो तारीख जब UPSC का prelims होना था और इस वक्त हम UPSC के सेंटर के बाहर खड़े हुए हैं जहां पे जो एस्पिरेंट्स हैं वो अपना prelims दे रहे हैं। अब ये चाहे फर्स्ट अटेम्प्ट हो या आपका लास्ट अटेम्प्ट हो, ये जो prelims का एग्जामिनेशन है ये डिसाइड करेगा कि इस साल यानी कि 2024 की जो UPSC की जर्नी है वो आपकी कितनी आगे जाने वाली है, क्योंकि prelims बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। मेरा नाम है ऋषभ सिंह, आप देख रहे हैं StudyIQ और आज इस वीडियो में हम एग्जामिनेशन सेंटर के बाहर खड़े हुए हैं और हम बस वेट कर रहे हैं एस्पिरेंट्स बाहर आएँ और उनसे हम डायरेक्टली पूछेंगे कि उनका एग्जामिनेशन कैसा गया है। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें और जानिए कि किस तरीके से prelims 2024 इस बार आया है। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। सर, हमारे साथ एक एस्पिरेंट है, आपका नाम क्या है सबसे पहले?
मनन।
मनन। तो पहला Reaction कैसा रहा आपका UPSC का जो prelims आया इस बार का?
UPSC का prelims इस बार काफ़ी ज़्यादा मुश्किल नहीं था, इस बार थोड़े से ऑप्शंस ईजी थी।
ओके।
जैसे कि लास्ट ईयर हमने देखा कि उन्होंने नया न्यू पैटर्न इंट्रोड्यूस किया था, उसमें एलिमिनेशन सिस्टम हटा गया था।
हम्म हम्म हम्म
इस बार काफ़ी ऑप्शंस के अंदर हमें एलिमिनेशन सिस्टम भी देखने को मिला।
ओके, तो ऑप्शन में जो ओनली वन और ओनली टू ओनली थ्री करेक्ट ये वाला ऑप्शन हट गया कि वो?
तो नहीं, वो भी है, वो भी है, पर लास्ट ईयर कंपेरेटिवली इस बार वो ऑप्शन कम हो गया है। इस बार एलिमिनेशन ऑप्शन के भी काफ़ी ऑप्शन question रहे।
Okay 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 and subject wise कौन सा आप रेट करोगे? Polity, history, international relations, current affairs, mix क्या रहा? स्टैटिक ज़्यादा आया, करंट अफेयर्स ज़्यादा आया?
करंट करंट अफेयर थोड़ा ज़्यादा आया, बट ओवरऑल ये कह सकते हैं कि पेपर बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं था, ईजी पेपर था। तो इस बार एक्सपेक्टेड है कि कट ऑफ थोड़ी हाई जा सकती है।
कट ऑफ जा सकती है। Okay, thank you, best of luck for the paper.
Thank you so much.
C SAT. नाम क्या है आपका?
सूरज नारायण।
ओके, सो पहला Reaction क्या है इस बार UPSC prelims 2024 का?
अ, मतलब लास्ट ईयर से तो इजी है, बेटर है।
लास्ट ईयर से ईजी है। ओके, और
और जो पिछली बार जो एक सरप्राइज था जो ओनली वन ओनली टू के जो ऑप्शंस थे वो कम थे, वो तो वो डिफ़िकल्ट है एक तरह से कह सकते हैं।
हम्म हम्म मतलब एलिमिनेशन टेक्निक वाला अभी अप्लाई हो सकता है?
हाँ, यस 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 डेफिनेटली।
और अगर हम स्टैटिक एंड करंट अफेयर्स में रेट करें या सब्जेक्ट वाइज कौन सा आपको सबसे टफ लगा स्टैटिक में?
स्टैटिक ठीक ठीक था, मतलब नॉर्मल था सारा, ऐसा कोई खास tough.
मतलब सारे Doable था, कुछ ऐसा सरप्राइजिंग एलिमेंट नहीं रहा UPSC 2024 में?
No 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 no.
And current affairs और स्टैटिक के मिक्स क्या रहा? मतलब करंट ज़्यादा पूछा है या स्टैटिक ज़्यादा पूछा है?
Static static ज़्यादा है।
स्टैटिक ज़्यादा है, करंट का रेशियो कम है, तब भी कितना हो सकता है?
या yes yes.
कितना मतलब फिफ्टी फिफ्टी या sixty forty?
Sixty forty, sixty current static and current forty.
Okay okay, आपका कैसा गया?
<laughs> ठीक ठीक।
Okay okay, best of luck for C SAT.
Thank you.
So हमारे साथ एक और एस्पिरेंट है, सबसे पहले आपका नाम क्या है?
गुरुदेव।
सो, कैसा रहा आपका एग्जामिनेशन, मतलब पहला Reaction कैसा था जब आपने पेपर देखा तो?
शुरू में ज्योग्राफी के क्वेश्चन आए थे, उसको देख के तो मज़ा आ गया।
हम्म <laughs> अच्छा, मज़ा आ गया, मतलब इन द सेंस क्या काफ़ी इजी था, स्टैटिक था, क्या था?
तो हाँ, मतलब स्टैटिक भी था, मतलब पढ़ा हुआ था, ज्योग्राफी सारा पढ़ा हुआ था। उसके बाद ठीक था क्वेश्चन, मतलब पहले पिछली बार से तो इजी था पेपर।
ओके, मतलब इस बार UPSC ने कोई ऐसा सरप्राइज नहीं दिया है, नॉर्मल पेपर आया, डुएबल पेपर आया,
बहुत बहुत अच्छा पेपर आया, पिछली बार से तो बहुत अच्छा है।
मतलब आपका हो रहा है?
अब वो तो लग रहा है शायद हो जाएगा, लेकिन अब पता नहीं, बाकी सभी कह रहे हैं इजी है तो मेरिट हाई जाएगी।
नहीं, आपको लग रहा है कि नहीं इजी है?
इजी लग रहा है ना, तो मेरिट भी तो हाई जाएगी ना, इजी है तो।
Okay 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 okay, best of luck for your C SAT. एक और एस्पिरेंट हमारे साथ, नाम क्या है सर आपका?
जितेंद्र।
ओके, तो कैसा गया आपका जब आपने UPSC का पहला मतलब देखा इस बार का पेपर, तो कैसा रहा, कैसा Reaction है आपका?
लास्ट ईयर के मुकाबले देखें तो थोड़ा इजी लगा पेपर।
ओके, और तो ऐसा कोई सरप्राइजिंग एलिमेंट लगा कि मतलब ऑप्शन में कुछ चेंज हुआ? ये only one only two correct वाला ऑप्शन था, एलिमिनेशन वाला भी था?
एलिमिनेशन वाला भी था, ओनली वन ओनली टू भी था, तो कुछ नहीं कह सकता कि बहुत ज़्यादा पेपर टफ है, बहुत मॉडरेट पेपर है।
ओके, तो मतलब स्टैटिक और करंट अफेयर्स का क्या रेशियो रहेगा? मतलब स्टैटिक ज़्यादा पूछा है, करंट अफेयर्स ज़्यादा पूछा है?
कुछ नए टाइप के क्वेश्चन उन्होंने ऐड किए हैं, डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें पूछ रहे हैं वो, तो ये सब तो UPSC करते रहती है कुछ ना कुछ।
ओके, और मतलब अगर सब स्टैटिक सब्जेक्ट्स में हम रेट करें तो कौन सा you know थोड़ा सा out of the box question लगा? Polity, history, geography, environment, international relations, कौन सा ऐसा कोई स्टैटिक में?
स्टैटिक में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं, बट उन्होंने कुछ कुछ चीज़ें जो है अलग तरीके से पूछने की कोशिश की है, ये जैसे डिफेंस से रिलेटेड, सीडीएस से रिलेटेड, डिफेंस के जो पोस्ट होते हैं उसमें से उन्होंने मैच करने को दिया है कि एयर और वो सारे उसमें
हम्म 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 ओके, मतलब लास्ट ईयर के कंपेयर में इस बार पेपर डुएबल था और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कट ऑफ हाई जाएगी।
आ ही जाएगा definitely।
Okay, best of luck for your CSAT. एक और एस्पिरेंट हमारे साथ हैं, सबसे पहले आपका नाम?
मेरा नाम जैसिका है।
ओके, सो जब आपने पेपर देखा पहली बार तो क्या रिएक्शन था? क्योंकि कल बहुत ज़्यादा एंजाइटी होगी I guess, तो अभी एग्जामिनेशन हॉल में कैसा था वो?
जिसने अच्छी तैयारी कर रखी है, जिसने अच्छी प्रिपरेशन कर रखी है, वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकाल लेगा।
थोड़ा सा
मेरे हिसाब से पेपर बहुत अच्छा था और करंट अफेयर्स ज़्यादा थे, स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चंस ज़्यादा थे।
हम्म। ओके, तो मतलब कट ऑफ इस बार हाई जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। लास्ट ईयर की तरह कोई ऐसा सरप्राइजिंग एलिमेंट नहीं था कि you know UPSC ने कुछ आउट ऑफ the box पूछ दिया, सिंपल पैटर्न पे चीज़ें आई हैं।
नहीं नहीं, एनसीईआरटी पैटर्न था, थोड़े बहुत चीज़ें में चेंजेस थी, जैसे कि मैंने आपको बताया करंट अफेयर्स से ज़्यादा क्वेश्चंस थे, ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चंस थे और हिस्ट्री से दो तीन क्वेश्चंस रहे होंगे। बाकी ओवरऑल पेपर का पेपर बहुत अच्छा था।
ओके, मतलब स्टैटिक और करंट अफेयर्स का ब्लेंड मिक्स इक्वल इक्वल था।
हाँ जी सर।
ओके ओके, ठीक है, तो फिर अच्छी बात है। Second, best of luck for your CSAT. So we have another aspirant with us. सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
My name is Yash.
Okay, ये कौन सा अटेम्प्ट था आपका?
Actually first one.
First one. Okay, तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट पर हैं, तो कैसा लगा? मतलब पहली बार UPSC का prelims दिया, पेपर कैसा था? क्योंकि बहुत सी ऐसी एंजाइटी कल हो रही होगी कि पेपर कैसा आएगा। So what's your first reaction?
जैसा एक्सपेक्ट किया था वैसा ही था।
Okay, मतलब सुनने में आया कि इस बार थोड़ा सा डुएबल पेपर आया, जितने अभी एस्पिरेंट से बात हुई है।
इजी भी नहीं था। पीवाई क्यूज से मतलब जो लास्ट ईयर का जो पेपर देखा था उससे थोड़ा सा कम लेवल का था, लेकिन अच्छे लेवल का था, इजी तो नहीं था।
हम्म। अच्छा, मतलब अ, क्या आपको पोर्शन टफ लगा? मतलब स्टैटिक में कोई टफ चीज़ें लगी या करंट अफेयर्स में, या मतलब आपको क्या ऐसा लगा कि you know जो मतलब काफ़ी एस्पिरेंट्स कह रहे हैं कि डुएबल था, बट आप कह रहे हैं कि शायद उतना डुएबल नहीं था। सो क्या चीज़ आपको ऐसी लग रही कि you know उतना सेम लेवल पर नहीं था?
अ,
मतलब स्टैटिक में आपको कुछ टफ लग रहा है या करंट अफेयर्स?
मुझे जो मैच the pairs थे या फिर जो हाँ हाँ हाँ, वो थोड़े से टफ लगे, बाकी तो ठीक ही था।
हम्म मैच द फॉलोइंग रहता, पेयर वन एंड हाँ। ओके, तो कोई ऐसा सरप्राइज नहीं था? ऑप्शंस भी लास्ट ईयर वाले थे, एलिमिनेशन वाली भी चीज़ें थी, nothing special, nothing surprising.
Yes.
Okay, so best of luck for your CSAT. ठीक है। सो हमारे साथ एक और एस्पिरेंट है। मैम, आप सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
शालिनी मिश्रा।
ओके, सो ये आपका कौन सा अटेम्प्ट था?
सेकंड।
ओके, सो कैसा रहा? क्योंकि अभी तक जितने भी एस्पिरेंट से बात हुई है, रिएक्शन ये आया है कि पेपर बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं था। सो आपके पॉइंट ऑफ व्यू में कैसा रहा पेपर?
नहीं, बिल्कुल ठीक है, डुएबल था, अच्छा था पेपर। डीप नॉलेज होती तो पेपर आराम से हो जाएगा।
ओके, स्टैटिक ज़्यादा पूछा, करंट अफेयर ज़्यादा पूछा, क्या दोनों का ब्लेंड था, क्या था?
देखो, करंट भी थे और फैक्ट्स भी थे।
ओके,
अगर डीप नॉलेज है तो पेपर क्लियर हो जाना चाहिए, और अगर नहीं है तो फिर किसी का भी नहीं हो सकता।
हम्म, डीप नॉलेज मतलब क्या है? एनसीईआरटी, रेफरेंस बुक या उससे ऊपर, मतलब what do you mean by deep knowledge?
नहीं, देखो, करंट तो है, आप मानो या ना मानो, करंट तो है उसमें, ठीक है।
Hmm
और फैक्ट्स ऐसे हैं जिसको मैं ये कह सकती हूँ कि बहुत ज़्यादा आपको रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं है, बट फैक्ट्स हैं डीप, जैसे ग्राफ ग्रास होपर्स हो गई, ये तो बेसिक चीज़ें हैं, ये तो हमें जनरली पता होनी चाहिए।
hmm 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 hmm
तो इस टाइप की चीज़ें हैं, तो मुझे ऐसा लगता है फोर्टी फाइव परसेंट तो ऐसा है कि हाँ, बच्चा कर सकता है।
okay, और करंट अफेयर्स मतलब कैसा क्वेश्चन आया कि रीसेंट करंट अफेयर्स पे टॉपिक थे या लास्ट एक ईयर या डेढ़ साल पहले ऐसा कुछ टॉपिक या रीसेंट टॉपिक्स पे ज़्यादा?
बाकी तो देखो, नहीं, लास्ट का तो नहीं कह सकती मैं, रिसेंट ही है।
रिसेंटली पूछा गया। ओके, और पर्सनली आपका अच्छा गया एग्जाम?
ठीक ठीक गया है, पता नहीं बाकी तो।
चलिए, best of luck for CSAT. Thank you. So we have another aspirant with us. So first of all, tell me your name.
Uh, my name is Kamal.
Okay, uh, what's your attempt? Uh, this is your fifth attempt.
This is my fifth attempt.
Okay, so what's your first reaction about the UPSC prelims?
Uh, it is basically the trend is getting changing every year, year on year. So, so it's like uh, polity, they have asked a very general question.
Okay.
It's not that difficult, but when it compares to other uh, subjects like history, geography, it is becoming non-conventional in nature.
Hmm.
And of course, there are lots of current affairs parts too. Uh, in current affairs, we can we cannot say they have asked in the conventional current affairs part. Rather, they have asked in the non-conventional part, which is very general in nature, and uh, they are expecting more from us in terms of current affairs.
Okay, so non-conventional, what do you mean by non-conventional? Like it is not uh, regular questions?
It's not, I'm not saying it's a regular question, but you cannot see all the current affairs in the uh, uh, institute current affairs, what they are publishing.
Okay.
That's what I meant, uh, non-conventional current affairs.
Okay, so it is getting deeper into the topics, uh, especially the static one.
Exactly. Exactly. It's getting deeper, but deeper in general terms.
Okay, that should, that not, that not very specific.
That, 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 yeah.
Okay, okay.
Exactly, exactly.
So how's your examination?
<laughs> Okay, no one can predict their own uh, exam result. That's that's how I felt.
But okay, but comparing from the, your last four attempts, uh, how's, how's, how's this attempt?
Uh, It is it is good. It is good.
Okay, okay. Best of luck for CSAT. I hope you'll do good.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
So हमारे साथ एक और एस्पिरेंट है, सबसे पहले अपना नाम बताइए।
प्रतिभा सिंह।
ओके, कौन सा अटेम्प्ट था ये आपका?
सेकंड।
तो कैसा रहा आपके लिए ये, मतलब जब आपने पहली बार पेपर देखा तो how was your first reaction?
I am smiling.
Smiling मतलब पेपर बहुत आसान आया था?
पेपर बहुत आसान नहीं आया था, लेकिन पिछला मतलब पिछला वाला पेपर दिया था मैंने, उसमें जैसा झटका लगा था ऐसा नहीं लगा, आसान था पेपर, बहुत आसान नहीं पड़ा
ओके, मतलब नॉर्मल था। अगर स्टैटिक और करंट अफेयर्स की बात करें तो ब्लेंड था, nothing surprising from UPSC this time तो मतलब कट ऑफ जो हाई हाई जाएगी।
ना, नथिंग। हाँ, of course cut off high ही जाएगी।
और आपका कैसा गया?
मेरा बहुत अच्छा गया।
Okay, best of luck for CSAT. So हमारे साथ एक और एस्पिरेंट है, सबसे पहले अपना नाम बताइए।
दीक्षा वर्मा।
ओके, कौन सा अटेम्प्ट था ये आपका?
ये सेकेंड अटेम्प्ट था मेरा।
सेकेंड अटेम्प्ट था। तो कैसा रहा आपका UPSC का prelims 2024?
हाँ, लास्ट टाइम से काफ़ी बेटर था। लास्ट टाइम मेरी प्रिपरेशन भी उतनी नहीं थी, अच्छी थी, और अटेम्प्ट भी मतलब पैटर्न भी लास्ट टाइम काफ़ी चेंज हो गया था, but this year paper was moderate level, तो अच्छा ही गया है।
ओके, सो कोई सरप्राइजिंग एलिमेंट नहीं रहा, मतलब कोई ऑप्शन में कोई चीज़ नहीं, स्टैटिक में कोई out of the box question नहीं, सब कुछ नॉर्मल था, सिंपल था, मतलब जिसने अच्छे से पढ़ाई करी है उसका निकल जाएगा।
हाँ, पेपर काफ़ी क्वेश्चंस जो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड थे, तो काफ़ी जिनका कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होगी उनका पेपर अच्छा गया होगा।
ओके, मतलब जिसने एनसीईआरटीज रेफरेंस बुक्स अच्छे से किया है, so there are chances they that they qualify the prelims this year.
Yes yes.
Okay, आपका कैसा गया?
मेरा अच्छा हुआ, जैसे अ, मेरा ऑप्शनल ज्योग्राफी है, तो ज्योग्राफी के काफ़ी क्वेश्चंस थे इस बार, तो अ, वो मेरे मुझे लगता है कि 99% सही ही होंगे, तो बाकी उस पर मेरा एज था थोड़ा।
हम्म हम्म ओके ओके, स्टैटिक में वेटेज कैसा रहा, मतलब कौन सा सब्जेक्ट, जैसे आपने कहा कि ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चन आया, तो ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, मतलब वेटेज क्या था?
ज्योग्राफी से भी ज़्यादा थे और इकोनॉमिक्स से भी ज़्यादा थे, बट इकोनॉमिक्स मेरी थोड़ी वीक है तो उसमें मुझे स्ट्रगल करना पड़ा। बाकी मॉडर्न हिस्ट्री से भी क्वेश्चंस अच्छे आए थे इस बार। क्वेश्चंस मतलब सारे सब्जेक्ट से वेटेज था, तो मॉडरेट लेवल कह सकते हैं।
मतलब हर सब्जेक्ट को थोड़े थोड़े क्वेश्चंस थे, इक्वल वेटेज।
हाँ।
ओके, और करंट अफेयर्स का?
करंट अफेयर्स भी आई थिंक 15 क्वेश्चंस होंगे करंट अफेयर्स के, बट uh, वही है, वो लक बेस्ड है कि किसने क्या पढ़ा है करंट अफेयर्स में, वो आ जाए।
Okay, so recent current affairs ज़्यादा थे कि थोड़े से पहले के पूछे गए?
ये रीसेंट करंट अफेयर्स बोलूँगी, 2023 और ये 24 6 मंथ्स।
Recent affairs उसके onwards. Okay, thank you, all the all the best for CSAT. Okay, so दोस्तों, जितने भी एस्पिरेंट से हमने बात करी है, Reaction यही आया है, फर्स्ट Reaction स्टूडेंट्स का यही है, एस्पिरेंट्स का यही है कि इस बार जो UPSC 2024 का prelims हुआ है वो बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं था। अगर हम लास्ट ईयर की बात करें तो बहुत सरप्राइजिंग पेपर आया था, कई सारे ऑप्शंस अजीब से पूछे गए थे, लेकिन ऐसा इस बार नहीं हुआ है। जितने भी एस्पिरेंट्स से अभी मेरी बात हुई है उन्होंने यही कहा है कि पेपर जो है वो डुएबल आया था। स्टैटिक की बात करें तो स्टैटिक से भी क्वेश्चंस थे, सब्जेक्ट वाइज वेटेज था वो भी पूछा गया, ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आए, इकोनॉमिक्स से भी क्वेश्चन आए, आ, आपका पॉलिटी भी है, मॉडर्न हिस्ट्री भी है और करंट अफेयर्स का भी मिक्स क्वेश्चन था। तो यदि आपने अच्छे से पढ़ाई करी है, you are done with your NCERTs, you have done with your reference book, तो चांसेस हैं कि आप जो है UPSC का prelims इस बार आसानी से क्रैक कर सकते हैं। बाकी अगर आपने prelims इस बार दिया है तो आपका पेपर कैसा गया है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहेगा। जय हिंद, जय भारत।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।